अस्सलाम वालेकुम everyone, welcome to Tech Hunk's official YouTube channel. तो जैसे कि आपको पता है हमारी ग्यारह ग्यारह सेल चल रही है, तो उसमें हम एक और मॉडल आज इंट्रोड्यूस करने जा रहे हैं जिसका नाम है G9 Ultra Max। याद रहे G9 Ultra Max बहुत सारी कंपनीज़ की आती है, हिनोटेको की आती है और भी कंपनीज़ की आती है। तो ये कंपनी है फिंड्योर अमेरिका जिस पे लिखा हुआ है। तो G9 Ultra Max basically watch same होती है, डब्बे पे यहाँ पे प्रिंटिंग चेंज होती है। इसकी market price is around sixty five hundred to seven thousand, but Tech Hunk आपको ये वॉच सिर्फ और सिर्फ फोर थाउजेंड की प्रोवाइड करने जा रहा है इलेवन इलेवन सेल पे। याद रहे this is only three days offer, इसके बाद ये आपकी जेन्युइन प्राइस पे दोबारा आ जाएगी। बॉक्स बहुत अच्छा है और प्रेजेंट करना चाहें, किसी को गिफ्ट करना चाहें तो एक अच्छा आपको लुक प्रोवाइड करेगा। अच्छा जी, वॉच आ जाती है, साथ आपको एक रोलेक्स चेन स्ट्रैप देखने को मिलता है और एक आपको मिलता है ओशन स्ट्रैप। तो साथ इसमें दो स्ट्रैप्स हैं। अब हम करते हैं बात इस वॉच की। वॉच को करते हैं अनपैक। अच्छा, ये वॉच स्पेशली डिज़ाइंड है हमारे गोल्ड लवर्स के लिए। आप देख सकते हैं बिल्कुल जो गोल्ड का रियल कलर होता है ये उससे मैच करता है। मैं आपको करीब से दिखाऊं, स्टेनलेस स्टील बॉडी में ये वॉच आती है और गोल्ड पूरा प्योर गोल्ड कलर है जो गोल्ड का होता है इटसेल्फ। बहुत आउटस्टैंडिंग कलर है, इसका लुक भी बहुत ज़बरदस्त है। वॉच को हम इंस्टॉल आई मीन ऑन करते हैं, स्ट्रैप्स लगा के भी आपको इसका लुक दिखाएंगे। इससे पहले मैं दिखा दूं मेन चीज़ें। वायरलेस चार्जिंग सपोर्टेड ये वॉच है और एग्जैक्ट फोर्टी नाइन एम एम में आती है। प्राइमरी बटन है, स्पीकर होल है, एक्शन बटन है, क्राउन बटन है और ये आप देख सकते हैं प्रॉपर रोटेट भी होता है और स्ट्रैप लॉक भी इसके अंदर मौजूद है। और कुछ वॉचेज़ में होता है फोर थाउजेंड बजट में आपको वैसे स्ट्रैप लॉक मिलता नहीं है, बट इसमें सेल पे ये वॉच है। Tech Hunk आपको वो वॉच दे रहा है जिसमें स्ट्रैप लॉक भी मौजूद है। अब हम करते हैं वॉच को ऑन और इसके फंक्शंस चेक करते हैं। मीन वाइल मैं स्ट्रैप भी इंस्टॉल करता हूँ। फिट प्रो यहाँ पे मेंशनड है, फिट प्रो एप्लीकेशन से ये वॉच कनेक्ट होगी। तो अब मैं आपको स्ट्रैप भी साथ इंस्टॉल करके दिखाता हूँ। ये देखें, आप देख रहे हैं ये जो साइड है नीचे लॉक वाली साइड सिल्वर, ये हमेशा नीचे की साइड पे रहेगी। तो हमने सिंपली स्लाइड करना है। तो मैंने इसमें रोलेक्स स्ट्रैप इंस्टॉल कर दिए जो कि इसके साथ आपको फ्री मिलने वाला है और आप चेक कर सकते हैं। बहुत ही आउटस्टैंडिंग और ज़बरदस्त प्रीमियम लुक आ रहा है इस वॉच का। सिर्फ और सिर्फ फोर थाउजेंड में ये वॉच आपको मिलने जा रही है। वॉच फेसेस अब सबसे पहले काउंट कर लेते हैं। This is number one, this is number two, this is number three, this is four, this is total four watch faces आपको इस वॉच में देखने को मिलते हैं। और एडिशनल वॉच फेसेस आप इंस्टॉल कर सकते हैं फिट प्रो एप्लीकेशन से।
अच्छा जी, स्वाइप राइट करेंगे तो आपको वॉच ओ एस टेन के थीम पे बेस्ड एक शॉर्टकट मेन्यू देखने को मिल जाता है, जिसमें आप इजीली यहाँ पे एक्सेस कर सकते हैं। मोस्ट यूज्ड एप्लीकेशन यहाँ पे शो हो जाएंगे, बाकी म्यूजिक कंट्रोलर और ईच एंड एवरीथिंग जिस तरह ओरिजिनल वॉच में शो होता है शॉर्टकट मेन्यू, उस तरह आप यहाँ से इसको एक्सेस कर सकते हैं। स्वाइप राइट करेंगे तो आपको यहाँ पे म्यूजिक कंट्रोलर देखने को मिल जाता है, एक्टिविटी ट्रैकिंग का रिकॉर्ड मिल जाता है कि आपने कितने किलोमीटर रन किया है, ईच एंड एवरीथिंग यहाँ पे शो हो जाती है। फिर आपको हार्ट रेट का ऑप्शन देखने को मिलता है और फिर आ जाता है आपका डायल पैड। डायल पैड का मकसद ये है कि आप कॉल कर सकते हैं। आपको क्वेश्चन होगा क्या इस पर हम वॉच के थ्रू बात कर सकते हैं? जी सर, स्पीकर्स होने की वजह से और माइक्रोफोन होने की वजह से आप इस वॉच के थ्रू विदाउट यूजिंग your mobile आप बात कर सकते हैं कॉल पे। स्वाइप डाउन करेंगे तो आपको एंड्रॉइड नोटिफिकेशन देखने को मिलती है और स्वाइप अप पे आपको एक कंट्रोल पैनल देखने को मिलता है, जिसमें एयरप्लेन मोड का ऑप्शन है, डिफरेंट मेन्यू स्टाइल्स का है, म्यूजिक कंट्रोलर का है। टॉर्च को मैं ऑन करता हूँ तो आपको इसकी बेजल्स देखने को मिल जाते हैं, जो कि ऑलमोस्ट रेप्लिकेट करते हैं एप्पल वॉच अल्ट्रा को। अच्छा जी, यहाँ पे आ जाते हैं फ़ोन ब्लूटूथ कॉलिंग का ऑप्शन आ जाता है, डू नॉट डिस्टर्ब का ऑप्शन है। यहाँ पे आप जाएंगे तो लैंग्वेज सेटिंग का ऑप्शन है और ये है बेसिकली क्यू आर कोड, इसको आप स्कैन करेंगे अपने मोबाइल से और एप्लीकेशन का लिंक आपको मिल जाएगा। इसके बाद आपने इसे कनेक्ट कर लेनी है। अच्छा जी, फ़ोन बुक का ऑप्शन है, जब आपकी वॉच कनेक्ट हो जाएगी आपके मोबाइल के साथ तो ईजीली आप अपने कॉन्टैक्ट इसके अंदर सिंक कर सकते हैं। और ये है बेसिकली स्टॉप वॉच का ऑप्शन। तो ये है इसका कंट्रोल पैनल। मेन्यू में जाते हैं और सबसे पहला लोगों का सवाल होता है क्या इसका मेन्यू लैग फ्री है, तो आपके सामने ही हम टेस्ट करते हैं। ये देखें, टोटल लैग फ्री इसका मेन्यू है, कहीं पे भी ये लैग नहीं कर रहा, आप चेक कर सकते हैं। ऑल्दो ये वॉच सिर्फ और सिर्फ फोर थाउजेंड की आपको मिलने जा रही है, रेंज के हिसाब से ये बेहतरीन वॉच है। प्रॉपर जूम आउट भी होता है और जूम इन करने पे आपका जो आइकन जूम इन होता है ओरिजिनल वॉच की तरह वो आइकन खुल जाता है। मेरे ख्याल से इसमें वॉच फेस ही खुल रहा है, हम उसको जूम इन करते हैं। वॉच फेस को हम क्रॉन ऑन करेंगे तो कंप्लीट जूम इन के, के ये आपको वॉच फेस ऑन कर देगा। अब हम चेक करते हैं कि क्या-क्या आपको इस वॉच में ऑप्शंस देखने को मिलते हैं। डबल टैप करते हैं यूजुअली तो आपका मेन्यू स्टाइल चेंज होता है। इस तरह इसी वॉच में भी दूसरा मेन्यू स्टाइल आपको देखने को मिलता है। This is the third menu style, this is the fourth, this is the fifth one, this is sixth. Total six menu style देखने को मिलते हैं। अब हम आ जाते हैं लिस्ट स्टाइल में, जहाँ पे आपको जो ऑप्शंस हैं इस वॉच में देखने को मिल जाते हैं। सबसे पहले डायलर का ऑप्शन देखने को मिलता है। मैंने जैसे कि आपको बताया है कि this is a calling watch, तो आप इजीली इससे कॉल पे बात कर सकते हैं। फ़ोन बुक का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, हार्ट रेट का है, ब्लड ऑक्सीजन का है, फेसबुक की नोटिफिकेशन आपको इस वॉच में इजीली आ जाएगी। एस ओ एस मतलब आप एमर्जी, एमरजेंसी कॉन्टैक्ट इसके अंदर अपने हिसाब से डाल करके डाल सकते हैं और एस ओ एस प्रेस करेंगे तो उसको कॉल लग जाएगी। हेल्थ ट्रैकिंग का ऑप्शन है, ई सी जी का है, स्पोर्ट्स मोड का क्वेश्चन होता है अक्सर लोगों के, क्या इसके अंदर स्पोर्ट्स मोड है, तो इसके अंदर one two three four five six seven eight sports mode आपको देखने को मिलते हैं।
व्हाट्सएप का ऑप्शन मौजूद है। व्हाट्सएप याद रहें कि आप इसमें व्हाट्सएप ओपन नहीं करते, सारी स्मार्ट वॉचेज़ में आपको सिर्फ और सिर्फ इसकी नोटिफिकेशन देखने का ऑप्शन आता है। आप कैमरा का क्वेश्चन आता है, लोग कहते हैं कैमरा किधर है, कैमरा नहीं होता, कैमरा कंट्रोलर होता है, जिस तरह एप्पल वॉच अल्ट्रा में होता है। ब्लड प्रेशर का है, म्यूजिक कंट्रोलर का है, next, play, pause, each and everything आप कर सकते हैं। ट्विटर का है, यहाँ से रीसेट करेंगे। वेदर आपको अपने मोबाइल पे शो होगा जब आपकी वॉच कनेक्टेड होगी आपके मोबाइल फ़ोन से। स्लीप मॉनिटर का ऑप्शन है, कैलकुलेटर का ऑप्शन है, उसकी थीम आप देख सकते हैं, सेम एस आईफोन है। कैलेंडर आपको देखने को मिलता है। मेन्यू स्टाइल्स के बारे में मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ, क्यूआर कोड का बता चुका हूँ। गेम्स भी देखने को मिल जाती है। अगर आप फॉर एग्जांपल बोर हो रहे हैं तो आप इजीली यहाँ पे गेम खेल कर गेम खेल के अपना टाइम पास कर सकते हैं। अच्छा जी, मोर में जाएंगे तो आपको सेटिंग शो होगी, अबाउट में जाएंगे तो आपको इस वॉच का नाम शो होगा S9 Ultra, इस वॉच का नाम है और बॉक्स पे है G9 Ultra। तो मोर और लेस मॉडल नंबर इसका S9 और G9 आप जो चाहें इसे आप कह सकते हैं। अच्छा जी, सेटिंग्स में दोबारा जाते हैं और जो चीज़ें मिस हो गई वो मैं आपको दिखाता हूँ। सीरी का ऑप्शन है, यूजुअली चार हज़ार वाली वॉच में सीरी का ऑप्शन आपको देखने को नहीं मिलता है, इस वॉच में आपको देखने को मिलता है। लैंग्वेज सेटिंग का है, सेट टाइम का है, टाइम आप अपने हिसाब से सेट कर सकते हैं। सेट डेट का है, backlight time, always on display, always on display three minutes तक का आपको इस वॉच में देखने को मिल जाता है। जो वॉच फेस होगा वो थ्री मिनट्स तक ऑन रहेगा। बेड लैम्प जो कि ओरिजिनल में ऑप्शन आता है, चार्ज करते हुए एक आइकन आता है, वो भी इसके अंदर शो होगा। कवर स्क्रीन का ऑप्शन इस वॉच में मौजूद है। अब I don't know, test मैंने किया नहीं है, इसको हम चेक करते हैं। तो पाम सेंसर भी इस वॉच में वर्किंग में, जिसका मुझे यकीन माने आइडिया नहीं था। फोर थाउजेंड में अगर पाम सेंसर मिल रहा है तो टू बी वेरी ऑनेस्ट, मतलब मेरी सोच से भर के, और आपको ये अपॉर्चुनिटी मिस नहीं करनी चाहिए। अच्छा जी, फंक्शन की सेट का ऑप्शन भी, it means आप अपने जो एक्शन बटन है उसको अपने हिसाब से सेट कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल मैं सीरी पे मार्क कर देता हूँ, हम चेक करते हैं आ, अभी इसको ख़त्म करके। स्क्रीन सेवर का ऑप्शन भी है, it means एक तो वॉच फेस आपका ऑलवेज ब्राइट थ्री मिनट्स रहेगा और एक आपको स्क्रीन सेवर का भी ऑप्शन इसमें आ जाता है। अच्छा जी, फंक्शन की में मैं जाता हूँ, ये फंक्शन की मैंने प्रेस की, देखें सीरी हमने सेलेक्ट किया था तो ये कह रहा है प्लीज़ कनेक्ट द ब्लूटूथ, तो it means Siri भी यहाँ से आप एक्टिवेट कर लेंगे। रिसेंट टास्क के लिए ओरिजिनल में आप देखते हैं प्राइमरी बटन होता है बेसिकली, तो हम चेक करते हैं कि क्या इसके अंदर रिसेंट टास्क का ऑप्शन मौजूद है। लेट मी चेक प्लीज, शायद डबल टैप, जी डबल टैप से आपको जो हमने रिसेंट अभी आइकन्स खोले थे तो उसका ऑप्शन भी आपको शो हो गया। तो रिसेंट टास्क का ऑप्शन भी इस वॉच में मौजूद है। तो फोर थाउजेंड की ये वॉच है। अब इसके साथ जो ओशन स्ट्रैप मिलता है मैं आपको उसके साथ इसका लुक दिखाता हूँ। मैंने इसके अंदर ओशन स्ट्रैप जो इसके साथ फ्री मिल रहा है वो मैंने इंस्टॉल कर लिया और आप देख सकते हैं ब्लैक और गोल्ड का कॉम्बिनेशन भी बहुत ज़्यादा आउटस्टैंडिंग लग रहा है। तो आप ऑर्डर प्लेस करने के लिए techhunk dot P K पे जा सकते हैं, वहाँ पे जाके इलेवन इलेवन सेल पे जाएं, ऑफर अवेल करें और इंस्टाग्राम टू फोर सेवन Tech Hunk 247 पे भी जाके ऑर्डर प्लेस कर सकते हैं। याद रहे लिमिटेड टाइम ऑफर है, 4000 में आपको एक प्रीमियम वॉच जिसकी प्राइस 6000 है वो आपको Tech Hunk से वो सिर्फ 4000 में प्रोवाइड कर रहा है। To place orders do contact us. Thank you so much.